Techy Pawan Academy को Subscribe करने के लिए ये बटन दबाएं।
Welcome students, मेरे चैनल Techy Pawan Academy में आपका फिर से स्वागत है। हमारी नई सीरीज चल रही है समष्टि अर्थशास्त्र की, जिसमें आज हम देखने वाले हैं परिसंपत्ति क्या होती है, assets क्या होती है और परिसंपत्ति के प्रकार कौन-कौन से होते हैं। अब तक आपने जो परिसंपत्ति को समझा है वो एक शब्द के रूप में समझा है। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि परिसंपत्ति वास्तविकता में क्या होती है और उसे कैसे मूर्त परिसंपत्ति और अमूर्त परिसंपत्ति में विभाजित किया जाता है। तो आप जल्दी से मेरे चैनल को Subscribe कर लीजिए और इस वीडियो को डिटेल में देखते हैं। आइए।
Welcome students, आज का हमारा टॉपिक है परिसंपत्ति का अर्थ एवं प्रकार। तो आइए देखते हैं संपूर्ण समष्टि अर्थशास्त्र की न्यू सीरीज परिसंपत्ति, जिसे हम assets के नाम से जानते हैं। परिसंपत्ति आर्थिक मूल्य वाला एक ऐसा संसाधन है जो एक व्यक्ति, निगम या देश द्वारा इस उम्मीद के साथ नियंत्रित किया जाता है कि भविष्य में वो लाभ प्रदान करेगा। सिंपल सी भाषा में अगर हम कहें तो assets क्या होती है? assets किसी व्यक्ति के पास भी हो सकती है, किसी निगम यानी कि किसी कंपनी के पास भी हो सकती है और किसी देश के पास भी हो सकती है। और assets होती है कि जो भविष्य में लाभ प्रदान करने वाली संपत्तियां होती है उसे ही हम assets या परिसंपत्ति के रूप में जानते हैं। तो assets के कई रूप हो सकते हैं, अभी हम उसको देखते हैं आगे। तो देखिए, परिसंपत्ति या assets को मुख्य रूप से दो भागों में बांटा जाता है, मूर्त परिसंपत्ति और अमूर्त परिसंपत्ति। पहले हम देखते हैं मूर्त परिसंपत्ति, जिसे tangible assets कहते हैं। ऐसी परिसंपत्ति जिसे देखा छुआ जा सके, अर्थात जिनका भौतिक अस्तित्व हो, उसे हम मूर्त परिसंपत्ति या भौतिक परिसंपत्ति कहते हैं। जैसे भूमि, भवन, मशीन, संयंत्र, स्टॉक, नकद मुद्रा, पूंजी के समस्त प्रकार, उसे हम मूर्त परिसंपत्ति में शामिल करते हैं। कहने का मतलब अगर मैं आपको सरल सी भाषा में बताऊं तो इसका अर्थ होता है कि आप देख सकते हैं मूर्त परिसंपत्ति में केवल वो चीजें शामिल होंगी जिन्हें आप देख सकते हैं और छू सकते हैं। इसी कारण इनको भौतिक कहा जाता है। जहां भौतिक शब्द आ जाए इसका मतलब है उस चीज को देखा भी जा सकता है और छुआ जा सकता है। तो ऐसी परिसंपत्ति या ऐसी assets जो देखी जा सके, छुई जा सके, उसे हम भौतिक परिसंपत्ति या मूर्त परिसंपत्ति के रूप में जानते हैं। तो आप इनके उदाहरण भी यहाँ देख सकते हैं कि कौन-कौन से उदाहरण होते हैं, वो आप सब देख सकते हैं। ठीक है, जिसमें भूमि भी आ गई हमारी, भवन भी आ गया, है ना। इसके अलावा पूंजी के समस्त प्रकार भी शामिल होते हैं। पूंजी के समस्त प्रकार भी इसी में शामिल होते हैं मूर्त परिसंपत्तियों में। अब आइए आगे देखते हैं। अब आप देख सकते हैं यहां मैंने मूर्त परिसंपत्तियों के कुछ उदाहरण दिए हैं। ये स्थायी पूंजी है, या इसे हम स्थायी परिसंपत्ति भी कह सकते हैं। स्थायी पूंजी को हम स्थायी परिसंपत्ति भी कह सकते हैं। ये मूर्ति है, आप देख सकते हैं। ये जमीन भी हो सकती है, भवन भी हो सकता है और फैक्ट्री भी हो सकती है। ठीक है, ये एक प्लांट भी है। ये एक जमीन के ऊपर भवन बनाया और उस भवन में फिर फैक्ट्री बनाई है, तो इस प्रकार से ये जमीन, भवन और फैक्ट्री तीनों है। ये जनरेटर है, ये भी पूंजी ही है, स्थायी पूंजी। ये लेथ मशीन है एक, ये भी स्थायी पूंजी है, फैक्ट्री में काम आती है। किसान का जो हल है वो भी स्थायी पूंजी है। कोई टरबाइन है पानी की खेतों में लगी हुई तो उसे स्थायी पूंजी कहेंगे। किसी दुकान में या किसी फैक्ट्री में कोई कंप्यूटर लगे हैं वर्क के लिए तो वो भी उस कंपनी की स्थायी पूंजी है। तो ये सब क्या है? assets है। और कौन सी वाली assets है? Fixed assets. आइए अब ये है, ये है वर्किंग assets, जिसे हम कार्यशील पूंजी के नाम से भी जानते हैं। इन्हें हम वर्किंग assets कहते हैं। वर्किंग assets में क्या आ रहा है आप देख सकते हैं। ये सब चीजें जो अभी उत्पादन प्रक्रिया में काम आ रही है, इन सबको हम वर्किंग assets के रूप में जानते हैं। ये भी मूर्त है क्योंकि दिखाई देती है और छुई जा सकती है, इसलिए इन सबको हम मूर्त पूंजी के रूप में या मूर्त परिसंपत्ति के रूप में जानते हैं। अब आगे आता है हमारा अमूर्त परिसंपत्ति या intangible assets. ऐसी परिसंपत्ति जिसे देखा और छुआ नहीं जा सके, अर्थात जिनका भौतिक अस्तित्व नहीं हो किंतु उनका मौद्रिक मूल्य होता है, उसे हम अमूर्त परिसंपत्ति या अभौतिक परिसंपत्ति कहते हैं। जैसे ट्रेडमार्क हुए, पेटेंट्स हुए, कॉपीराइट हुए, शेयर्स हुए, डिबेंचर्स हुए, बॉन्ड हुए, म्यूचुअल फंड हुए, एफडी हुई, फिक्स्ड डिपॉजिट, गुडविल हुई, आप किसी कंपनी की, किसी कंपनी का ब्रांड हुआ, कुछ इंटरनेट डोमेन्स होते हैं जो इंटरनेट वेबसाइट्स होती हैं, कंपनी के ब्लूप्रिंट्स हुए किसी काम को लेकर, किसी कंपनी के सॉफ्टवेयर्स हुए, उस कंपनी के डाटा बैंक्स हुए जिसमें कई प्रकार के रिकॉर्ड्स और कई प्रकार के उसके कस्टमर्स की जानकारी रहती है। इन सबको क्या माना जाता है? अमूर्त परिसंपत्ति, क्योंकि ये सभी जो चीजें हैं वो सभी देखी नहीं जा सकती और छुई नहीं जा सकती, लेकिन ये सब किसी न किसी कंपनी की assets है, पूंजी है, क्योंकि इनके द्वारा वो और ज्यादा प्रॉफिट कमाती है।
इसके अलावा एक वित्तीय परिसंपत्ति भी होती है। इन परिसंपत्तियों में हम शेयर्स, डिबेंचर्स, बॉन्ड और म्यूचुअल फंड और एफडी को वित्तीय परिसंपत्ति का अंग मानते हैं। ठीक है, अमूर्त परिसंपत्ति में ही एक भाग ये वित्तीय परिसंपत्ति भी हो सकता है, जिसमें हम डिबेंचर, शेयर्स, बॉन्ड और म्यूचुअल फंड और एफडी को इसका अंग मानते हैं। अब आगे चलते हैं। ये देखिए, ये ट्रेडमार्क हुआ, ये रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क हुआ, ये पेटेंट हो गया, ये कॉपीराइट हो गया, ये शेयर्स आप देख सकते हैं, शेयर्स हैं जो खरीदा और बेचा जा रहा है, यहाँ बाय किया जा रहा है फिलहाल सीएनसी पे। फिर ये आपके सामने है गोल्ड बॉन्ड, ये बॉन्ड का परिपत्र है, बॉन्ड ऐसा दिखाई देता है, ये भारत में गोल्ड बॉन्ड का लेटर है एक। फिर ये ब्राजील रेलवे कंपनी का एक आप देख सकते हैं, ये क्या है, डिबेंचर है, सिक्योर्ड डिबेंचर। तो इस प्रकार से होते हैं ये। उम्मीद है आपको ये छोटा सा टॉपिक बहुत अच्छा लगा होगा। इसके माध्यम से आपने जाना होगा कि परिसंपत्ति क्या होती है और परिसंपत्ति के प्रकार क्या होते हैं, और डिटेल में आपने देखा मूर्त परिसंपत्ति, अमूर्त परिसंपत्ति और एक हमने छोटा सा टॉपिक वित्तीय परिसंपत्ति भी इसमें देख लिया है। अगर आपको कंटेंट अच्छा लगा हो तो आप मेरे चैनल को जरूर Subscribe करें, क्योंकि आपको ऐसे कंटेंट और भी देखने को मिलेंगे। ये हमने अभी नई सीरीज चला रखी है। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद।